हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों आज की इस वीडियो में हम क्लास थर्ड के सब्जेक्ट ईवीएस का revision करेंगे। तो बच्चों वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। क्वेश्चन वन है, fill in the blanks by choosing the correct word from the box. बच्चों बॉक्स से आप सही वर्ड चुनकर ब्लैंक्स को फिल करेंगे। Words are trees, neem, healthy dustbin, Yamuna, sign, sparrow और water vapour. First is lives in the nest. घोंसले में रहती है कौन? स्पैरो, गौरैया। Next is leaves are use to protect clothes from insects. कपड़ों को कीड़ों से बचाने के लिए पत्तियों का यूज किया जाता है। किसकी पत्तियों का? नीम की पत्तियों का। Next is we should plant more. हमें क्या अधिक लगाने चाहिए? ट्रीज। हमें ट्रीज बहुत अधिक लगाने चाहिए। Next is water changes into when heated. जब पानी गर्म होता है तो किस में बदल जाता है? वाटर वेपर में। Next is Delhi is situated on the bank of river. Delhi किस रिवर के किनारे पर स्थित है? तो बच्चों कौन सी रिवर के? यमुना। नेक्स्ट है we should throw garbage in the. हमें कचरे को किस में फेंकना चाहिए? डस्टबिन में। Next is language is taught in schools to children who can not hear और स्पीक। कौन सी लैंग्वेज स्कूल में बच्चों को सिखाई जाती है जो कि ना तो सुन सकते हैं और ना ही बोल सकते हैं? तो बच्चों साइन लैंग्वेज यहाँ पर लिखेंगे sign. Next is we should eat food. हमें कैसा फूड खाना चाहिए? हेल्दी फूड खाना चाहिए। तो यहाँ पर लिखेंगे healthy. Next is give two examples of each of the following. यहाँ पर प्रत्येक के आपको टू टू एग्जाम्पल्स देने हैं। Uninvited guest who live in your house. बिन बुलाए मेहमान जो कि आपके घर में रहते हैं। तो बच्चों ऐसे कौन हैं? लिजर्ड एंड रेड, चूहे और छिपकली। Next is bird that you see around. पक्षी जो कि अपने आसपास देखते हैं आप। तो बच्चों ऐसी बर्ड्स हैं pigeon and eagle. Next is trees which you have seen in your surroundings. ऐसे पेड़ पौधे जो कि आप अपने आसपास देखते हैं, तो जैसे कि banyan tree, Ashok tree. Next is sources of water. पानी के सोर्स। तो बच्चों पानी के सोर्स हैं जैसे कि वेल, कुएं and hand pump. Next is food item that are made from milk. ऐसे फूड आइटम जो कि दूध से बनाए जाते हैं, बटर एंड कर्ड, मक्खन और दही। Next is vegetables you eat. सब्जियां जो कि आप खाते हैं, तो बच्चों जैसे कि lady finger and cauliflower. Next is match the following. बच्चों यहाँ पर आपको मैचिंग करनी है। शी, सी जो है वो क्या है? नेचुरल सोर्स ऑफ वाटर, पानी की जो है नेचुरल सोर्स है, इसके साथ मैच करेंगे। वेल, वेल जो है man made source of water, ये मनुष्य के द्वारा बनाए गए पानी के सोर्स हैं। नेक्स्ट है फादर्स, फादर क्या लगते हैं? ग्रैंडफादर लगते हैं। आईज, आईज जो है आईज से हम देखते हैं। शी, इसके साथ मैच करेंगे। पीकॉक, पीकॉक मीन्स होता है मोर। नेशनल बर्ड, तो पीकॉक जो है हमारा नेशनल बर्ड है।
अब है question number four, answer the following. Question is write any two uses of water. Water के कोई दो यूज लिखिए। तो बच्चों आंसर है ड्रिंकिंग पीने में, बाथिंग नहाने के लिए, कुकिंग खाना पकाने के लिए, वॉशिंग कपड़े धोने के लिए एटसेट्रा। तो बच्चों आप कोई से भी दो यूज लिख सकते हैं। Next is write the name of things from your house. आप अपने घर से ऐसी थिंग्स के नाम लिखेंगे which have printed leaves और फ्लावर, जिन पर फूल या पत्तियां कुछ भी प्रिंट किया गया हो। तो बच्चों आंसर है जैसे कि flower vase, bed sheet, curtains, curtains कहते हैं पर्दे, glass, pillow cover and painting etcetera. Now activity, taste the following food items. अब दिए गए फूड आइटम्स को टेस्ट करिए and classify them into sour, sweet and salty and bitter, और उन्हें खट्टा, मीठा, नमकीन और कड़वा के रूप में क्लासीफाई कीजिए, वर्गीकृत कीजिए। And write their names in the table below, और नीचे दिए गए टेबल में उनके नाम लिखिए। तो बच्चों यहाँ पर जो आइटम्स हैं वो हैं चिप्स, बिटर गॉर्ड, करेला, लेमन, नींबू, चॉकलेट। सॉल्टी क्या चीज़ें हैं? चिप्स। सॉर खट्टा, तो खट्टा क्या है? लेमन। स्वीट क्या है? चॉकलेट। और बिटर क्या है? बिटर गॉर्ड, करेला। अब बच्चों question number B, how much water do you need to do these activities. In activities को करने के लिए आपको कितने वाटर की ज़रूरत होती है? तो बच्चों यहाँ पर फर्स्ट है वॉशिंग क्लॉथ्स। तो बच्चों फर्स्ट है वॉशिंग क्लॉथ्स, कपड़े धोने के लिए एक बकेट पानी की। ब्रशिंग टीथ, टीथ ब्रश करने के लिए मग भर पानी की। टेकिंग बाथ, नहाने के लिए एक बकेट पानी की, एक बाल्टी पानी की। ड्रिंकिंग के लिए मग पानी की, इट मीन्स मग में पानी की ज़रूरत होती है एक मग की। Students, if you like this video please like and share, and if you are new on this channel please subscribe the channel. Thank you.